Hello guys, बहुत जोश में हूँ, एक positive news के साथ तो आया हूँ, लेकिन थोड़ी अच्छी news नहीं है, bad news है, लेकिन solutions के साथ आया हूँ, देखिए मैंने अभी search किया है trozone malware, ठीक है ने अपने mobile पर, अब मैं यहाँ पर news में चले जाता हूँ, गया मैं news पर, देखिए, be aware of cerebrus, trozone malware that steals financial data, CBI कह रही है, उसके बाद, Indian cooperative banks पर भी trozone malware का attacking कुछ हुआ है, उसके बाद, SBI बाउन कर दिये, cerebrus banking virus को, उसके बाद, cooperative banks in India, been attacked by malware, and coronavirus as bait, google update, task machine as we detected as malware, क्या-क्या news आ रही है, मतलब, news नीचे कर स्कूलार, मेरी उंगलिया थक जाएंगी तब, ये उंगलिया लिख रही है बाद, क्या-क्या news है, next करूँगा, और आ जाएंगी, तो पूरा अमसे तक बने लिए ये वीडियो में, पहली वीडियो में बात करूँगा, है क्या, दूसरी में बात करूँगा, पहले, उसके end में बात करूँगा, solutions क्या है, 5-5 minute का होगा, दोस्तों, 10 minute बन जाएंगी, cool लेकिन आपको पूरा देखना है, समझे रहे हैं और शेयर करना इसे, आलतु फालतु चीज़े भले आप शेयर करते हो, और भी चीज़ आप शेयर करते हो, WhatsApp ने, memes, send करते हो, Facebook पे, यस वीडियो को send कर दीज़ेगा, दोस्तों, share कर दीज़ेगा, लोगों को forward कर दीज़ेग आपके मामा मामी, मौसा जी को, मासी को, दूर दूर तक के रिष्टेदार कोई पता चल जाए कि यार ऐसी चीज़े है, मैं न्यूस दिखा रहा हूँ ना, आपको मजाग समझ थोड़ी समझ रहा हूँ, 23 आर्स अगो, एक हफते पहले की बात, एक दिन के पहले की बात, एक किस पर ठोची डी बात, के उपठर, टोफोण एक तरीका का मालवेयर हैं, मालवेयर मतलब की मैलिश्य सौफटवेयर, सौफटवेयर का वेयर ले लिया, पीछे का और मैलिश्य का ले लिया, मैल्वेयर हो गया, तो एक विकार सा वाईरस, एक प्रोग्राम होता है दोस्तों को मैं control ले लूँगा मैं चलाँगा मेरी मड़ी चलेगी आपके उसमें ऐसा अच्छा लगेगा आपको नहीं लगेगा और दूसरी बात क्या हो जाएगा कि आपकी चीजों को एक्सेस करेगा दूसरा चीज कर सकता आपकी चीजों को एक्सेस कर सकता है आपके data को कैसा data जो परस्नल डाटा है आपका नाम अधार काड़ नमबर आपका SBI का number SBI किसी bank account का number उसके बाद debit card credit card इन सब के number कोई password किसी अच्छी site का जिसमा हमेशा login करते हो अलग लग चीजी है दोस्तों यह कर सकता है और क्या कर सकता है आप जो भी मेरे अभी अपने काम कर रहे होते हो रोज मर्या के जिंदगी में कितना कुछ चलाते रहते हो वो सब कुछ भी access कर सकता है screen आपकी जो कि ना वो देख messaging sites से फैलते है messaging sites मैंने की हिंदियों बोलता हूं जो कि message वाली sites होती है यह से WhatsApp में message देते है Facebook में message देते है Gmail में आपके message आते है email के तो वहां से क्या होता है एक ऐसी आपको कोई message आएगा और उसमें लिखा होगा कि आप इस पर क्लिक करिए इस link पर जाईए आपको लिगाए कि तो रोज की बात है ऐसे तो हम रोज करते हैं बस आपको ऐसा लगेगा वहाँ पर अपने details details भरेंगे और फिर वह hack हो जाएगा उसके पास चले जाएगी information और आपका वह चीज hack कर लेगा समझे ना मतलब important issue है तो अभी news क्या क्या आ रही है यहीं बता देता हूं जैसे UN Security Council United nation 193 countries इसके नीचे आती है इतना बड़ा संस्ता है उसने भी कह दिया है कि दोस्तों 600% 600% समझ रहे हैं न 600% इतना increase हो चुका है और हर 40 seconds में 39 seconds लगा रहा है मैं मानता हूं हर 40 seconds में क्या है एक attack हो रहा है एक बंदा effect हो रहा है मलब एक आदमी के साथ ऐसी दुरगटना हो रही है हर 40 seconds में तो अगनल नमबर आपका ना आ जाए करी तो जब अगर आपको लगता है कि ऐसा ना हो तो solutions बताओंगा मैं आपको अभी तो बता देता हूं कि क्या क्या हो रहा है उसका solution ही बता दूंगा अभी दूसरी ख़बर क्या रही है Cerebrus Trozone Malware पहली ख़बर क्या थी दूसरी ख़बर भी Trozone के उपर है पांच ख़बर दिखा रहा हूं यह दूसरी है ना पांच ख़बर दिखांगा और Trozone के उपर ही होंगी और बता दूंगा कि यह यह Trozone है क्या उसके बाद solutions तो बताएंगे इसमें क्य Cerebrus Trozone Malware क्या आई है यह जो SBI है जो Cerebrus अभी ने आने आरका है इसमें CBI ने भी रिपोर्ट किया है Crime Bureau of Investigation CBI जानते है ना CID की तरह होती है फिल्मों की CID की तरह CBI और उसके बाद Cerebrus Trozone के उपर इसने क्या किया है कहा है किया रही बेकार वाइदस है इससे बचे रहें आपको कभी भी कुछ ऐसा आ सकता है संदिक चीज आएगी अगर आपके सपास WhatsApp से आए Facebook से आए Gmail से आए इससे बाद कीजेगा जब तक उसकी security आपकी authentication उसका authorization प्रॉपर ना हो कि वह सही है कि नहीं क्या वह ब्रैंड है कि नहीं कुछ भी ऐसी आरटेला जिसका आपने अभी तक नाम ना सुना उसके ओपर मत जाईए उसके पर अपनी जाकर डिटेल्स मत बढ़िए पहले डिटेल अब trozone evenbot आ गया अलग अलग वर्जन से अलग अलग नाम से हैं खोले गए हैं evenbot यह भी effect कर रहा है कैसे android devices android apps के अंदर android device के अंदर या नहीं कि तो mobile में effect कर रहा है और तो चलो CP आपके PC's में ज्यादातर करते हैं लेकिन यह तो mobile तक पहुंच गया भाई अब तो आपके लि क्या उनका data leak कर देगा उसके data में credit cards आपका bank ATM card उसके details अधार card बता रहा हो ना जो वो सारी details कितना भी आप personal information जो रखते हैं bank के अंदर वो सारा ATM pin आप छुपके छुपके लिखते हैं आप ATM machine के अंदर वो भी सब गुम वो भी सब चली जाएगा यह सब यह इतना गंदा च इतने दिनों के आपका cyber security दूसरा पहलू आता है जो कि biological weapons की तो रही है कि biological जैसे coronavirus हो गया अब इस साइबर security दूसरी आ रही बिमारी क्या कि अब घर में बैटे हैं सब इंटरनेट चला रहे हैं सब मजजदार hackers crackers लगे हैं है करने में लोगों को बस वही है अगला अब यह त सब to zone ही है true zone ही सब समझ रहे हैं समझ रहे ना आप किसी site को विजड कर रहे हैं Google के आओ अपर देखें है इस site औरयो ही है विजिट करने में है वाँ देखिए जिस Site पर आ रहा है व माहा पर लिखा होना चाहिए और उस पर लिखा होगा एच टी टी पी एस नहीं लिखा होगा मच जाए कुछ इंफर्मेशन मच शेर करिए वहाँ पर अपनी कुछ इंफर्मेशन मच डालिए ठीक है उसके दुसरी सिक्यूर्टी वाले बताता हूं आपको जो ब्रैंड नेम है जैसे मैं किसी अच्छी एक spelling गलत कर दे रहे हैं उसकी लोगों को तो वहीं लग रहे हैं और format बिल्कुल blue color का ही दिखा रहे हैं हर चीज वैसी दिखा रहे हैं थोड़ा सा spelling गलत करके साइट का नाम बदल के वहाँ पे लोग शॉपिंग कर रहे हैं चूना लग जा रहा है उनको उनके details भी चोरी ज जा रहा है रहा है हर चीज जाएगी जद तक शिल जाएगी दाओ पर हो जाएगी दुसरी तिसरी बात बता दी ने मैंने आपको पहली बात क्या थी site कैसी होने चीज जो कि HTTPS लिखे, दुसरी बात क्या बता दी मैंने आपको, Branded Site, Hotstar, Amazon, जो ऐसी साइट से जिन पर आपको जा सकते हैं, तुसरी बात, आप YouTube पर वीडियो देख रहे हैं, आप कहने पर वीडियो देख रहे होते हैं, एड आता है ना, एड आता है, वहाँ एड पर अगर आप जा रहे हैं, तो एकिए कौन सी एड आपको कहां ले जा रहे हैं, कौन सी साइट पर ले जा रहे हैं, कौन सी साइट पर रिडिरेक्ट कर रहे हैं, क्या वो साइट HTTPS वाली है, Authentication प्रॉपर है उसकी, वहीं तब ही जाईए, एड कोई आप बोलता है, इस एप को डाउनलोड कर दीजिए, मत करिए आप को डाउनलोड, पहले आपकी जरुवत है क्या उस एप की, हाँ तब ही करिए, अगर उस जरुवत के आप देखिए, रेटिंग कितनी है, चार स्टार है, पांच-चार में से, साड़े-4 स्टार है, तीन स्टार देखिए, ठीक है दोस्तों, उसके बाद, उसके बाद सुनिए, उसके करना है आपको, सिंपल सा एक और लॉजिक लगाना है यहाँ पर, स्टार देखिए, आपने, बहुत धन्यवाद करने जाता हूं अपना बहुमूली समय लगाएं अपने मेरे साथ और आप आखरी जो मेरी मैं चाहता हूं कि आप करें एक काम कर दीजेगा पांच दस लोगों को पांच लोगों को भी कर देदे इसको वट्सैप पे शेयर कर दीजेख चलिह और अलाना न फद्र रिकाने चीज तो आप शेयर करते ओंगी इसको भी कर दीजे थोड़ा सा कर दीजे को शेयर फेस्जुक पर कर दीजा आप जाते हैं तो बस इतनी रिक्वेश्ट आप से थैंक्यू आपने अपना समय दिया मुझे और ऐसी फॉलो करती जाए यह मिस्टर संदाइच चैनल को क्योंकि हम ऐसे कंटेंट आपके लिए लेकर आते रह और थैंक्यू आगे वीडियो में आपको फॉलो करना ही है मुझे ठीक है ना जाना मत कहीं दूर प्लीज बाई